परवल तो बहुत तरीके से बनाए होंगे, खाए भी होंगे, आलू परवल भी बनाया होगा, मसाला परवल भी बनाया होगा, लेकिन एक बार अगर आपने मेरे तरीके से यह परवल बनाकर खा लिए ना, यकीन मानिए फ्रेंड्स, आप बार-बार यही बनाना पसंद करोगे। जो परवल नहीं खाते ना, वो भी परवल खाने लग जाएंगे और हर रोज़ इसकी ही डिमांड करेंगे। इतने टेस्टी हमारे ये परवल बनकर तैयार होंगे। खुशबू जब बनाओगे ना तो खुशबू इतनी ज़बरदस्त आएगी कि पड़ोसी भी दौड़े चले आएंगे, पूरा घर महकेगा इसकी खुशबू से। टेस्ट तो इसका है ही लाजवाब। तो फ्रेंड्स ट्राई ज़रूर कीजिएगा, तभी तो आपको पता चलेगा कि यह Parwal ki sabji कैसी बनी। Hello Friends, अगर हमारा वीडियो आप फर्स्ट टाइम देख रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। recipe पसंद आए तो लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें जिससे कि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। यहाँ मैंने ले लिए हैं परवल, तो यहाँ हाफ के जी परवल ले लिया है। इसको मैंने अच्छे से धो लिया और अच्छे से साफ़ करने के बाद इसको मैंने दो टुकड़ों में कट कर लिया है। अगर आपको छोटे पीसेज पसंद है तो आप इसको फोर पीसेज में भी डिवाइड कर सकते हो। अब हम इनको साइड में रख देंगे और एक ले लेंगे हम मिक्सिंग जार। तो यहाँ मैंने दो ऑनियन डाल दी और आठ से दस लहसुन की कलियाँ, एक इंच अदरक का टुकड़ा और ये मैंने ले लिया है धनिया पाउडर। तो ये घर का पिसा हुआ धनिया है फ्रेंड्स। तो वन टेबल स्पून मैंने धनिया पाउडर ले लिया। वन टेबल स्पून ले लेंगे हम यहाँ सौंफ और ये मैं ले रही हूँ लाल मिर्ची जो मैंने गर्म पानी में भिगो दी थी हाफ आवर के लिए। तो ये पाँच से छः मैंने लाल मिर्ची ले ली है। लाल मिर्च आप अपने तीखापन के अकॉर्डिंग डालें, जितना आपको तीखा पसंद है उसके हिसाब से आप डाल सकते हो। थोड़ा सा मैंने डाल दिया इसमें पानी, जो मिर्ची में डाला था ना वही पानी मैंने इसमें डाल दिया है। अब ने अब हमें इसको दरदरा पीस कर ले आए हैं, देख सकते हो। बारीक नहीं पीसना है, बस दरदरा सा हमें इसको पीसना है। अब हम ले लेंगे एक कढ़ाई और इसमें हम डालेंगे दो बड़ा चम्मच ऑयल, क्योंकि हम अचारी परवल बना रहे हैं तो ऑयल थोड़ा ठीक ठाक लगेगा इसमें। तो ये देखिए मैंने दो बड़ा चम्मच ऑयल डाल दिया है। यहाँ मैं मस्टर्ड ऑयल ले रही हूँ, आप कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हो। ऑयल गर्म हो चुका है, अब हम इसमें डाल देंगे परवल। तो ये देखिए धीरे धीरे करके मैं सारे परवल डाल दूँगी और अब हमें इनको फ्राई करना है इस ऑयल में। अब हम इसमें डाल देंगे एक हरी मिर्ची। तो मैं इस हरी मिर्ची को बीच में से कट करके डाल रही हूँ। अगर आप ज़्यादा तीखा पसंद करते हो तो और इसमें हरी मिर्ची ऐड कर सकते हो। अब हमें इसको फ्राई करना है। तो फ्राई कब तक करना है आपको बता देती हूँ फ्रेंड्स कि जब तक इसमें हल्की सी सलवटें पड़ने ना लगे ना, तब तक आपको इसको फ्राई करना है। अब मैं इसमें डाल दूँगी थोड़ा सा नमक। नमक किस लिए डाल रहे हैं, एक तो जल्दी पकेगा, दूसरा इसमें अंदर तक नमक जाएगा तो सब्जी में और भी बढ़िया टेस्ट आएगा। तो मीडियम फ्लेम पर अब हमें इसको अच्छे से फ्राई करना है। थोड़ा बहुत कच्चा रह जाएगा तो आपको उसकी टेंशन नहीं लेनी है, क्योंकि बाद में जब हम सब्जी बनाएंगे तो थोड़े बहुत अगर कच्चा रह गया तो वो उसमें पक जाएगा। देख सकते हो हल्की फुल्की सलवटें आ गई हैं और ये अच्छे से फ्राई भी हो चुके हैं। अब हम इनको निकाल लेंगे। तो ये देखिए, ये मैंने जो सारे परवल हैं वो निकाल लिए हैं। अब इसमें जो ऑयल बच रहा था उसी ऑयल में हम डालेंगे हाफ टी स्पून जीरा। जीरे को थोड़ा तड़कने देंगे। अब हम इसमें डाल देंगे वन फोर टी स्पून हींग। हींग का बहुत ही ज़बरदस्त टेस्ट आता है फ्रेंड्स, और वैसे भी हमारे पेट के लिए बहुत ही बढ़िया रहती है। अब हम इसमें डाल देंगे जो हमने लाल मिर्च और वो मसाला पीसा था ना दरदरा, वो मसाला। फ्लेम है वो हम अब स्लो कर देंगे। और अब मैं उसी जार में हाफ कप पानी डाल के और इसमें डाल दूँगी। तो ये देखिए मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया है, ज़्यादा पानी नहीं डालना है। और अब हमें इसको मीडियम फ्लेम पर पकाना है। तो हाफ टी स्पून डाल देंगे हम इसमें हल्दी पाउडर। अगर फ्रेंड्स सूखे मसालों में कोई भी मसाला आपने जब पीसा था उस टाइम पे नहीं डाला है तो वो आप इस टाइम पर ऐड कर सकते हो। अब हमें इसको पकाना है। पकाना कब तक है? जब तक कि साइडों से ऑयल निकलने ना लगे। तो देख सकते हो साइड से ऑयल निकलने लग गया है। और अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा नमक और इसको मैं कुछ सेकंड के लिए और थोड़ा सा पका लेती हूँ। घर इतना ज़बरदस्त महक रहा है फ्रेंड्स इसकी खुशबू से, यकीन मानिए पूरा घर महक रहा है। बहुत ही ज़बरदस्त अचार जैसी खुशबू आ रही है। अब हम इसमें डाल देंगे ये परवल, अच्छे से मिला लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से अच्छे से मिला लेना है। फ्लेम है वो हम अभी स्लो ही रहने देंगे। तो ये देखिए इस तरह से मैंने जो परवल है वो सारे मिला लिए हैं। और अब हम इसकी फ्लेम है वो मीडियम कर देंगे और थोड़ी देर इसको मैं ढककर पकने दूंगी। ढककर क्यों पका रहे हैं? क्योंकि थोड़ी सी जो कसर रह गई है परवल में वो कुक हो जाए। तो ये देखिए लगभग एक से दो मिनट हुए हैं और ये हमारे परवल हैं, ये पक चुके हैं। आप देख सकते हो कितनी ज़बरदस्त हमारी ये सब्ज़ी बनकर तैयार हुई है। आप चाहो तो हरा धनिया ऐड कर सकते हो। अब हम इसमें डाल देंगे अमचूर पाउडर, क्योंकि हमने इसमें टमाटर वगैरह कुछ भी नहीं डाला है खटाई के लिए, तो इसलिए मैंने वन टेबल स्पून डाल दिया इसमें अमचूर पाउडर। बस कुछ देर पकाएंगे और अब हम इसकी फ्लेम है वो ऑफ कर देंगे। आप सोच रहे होंगे कि लास्ट में अमचूर क्यों डाला, क्योंकि अगर हम अमचूर पहले डाल देते तो ये सब्जी कुक होने में बहुत टाइम लगाती। इसलिए जब भी कभी आप कोई खटाई डालें तो आपको वो लास्ट में डालना है, जब सब्जी कुक हो जाए तब आप डालोगे तो बहुत ही जल्दी आपकी सब्जी बनकर तैयार हो जाएगी। तो देख सकते हो फ्रेंड्स कितनी बढ़िया हमारी ये अचारी परवल बनकर तैयार हुए हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, देख सकते हो कितनी ज़बरदस्त हमारी ये अचारी परवल बनकर तैयार हुए हैं। इसकी खुशबू से और देखते ही ये समझ लो भूख दुगनी हो गई है, बहुत ज़बरदस्त भूख लगी है। तो जहां आपको दो रोटी की भूख है ना, वहां आप चार से छः रोटी खा जाओगे। इतने ज़बरदस्त हमारे ये परवल बने हैं। और जो परवल नहीं खाते थे ना, वो भी परवल खाने लगेंगे। इतनी ज़बरदस्त, इतनी टेस्टी, यूनिक सी हमारी ये recipe बनकर तैयार हुई है।
और फ्रेंड्स।
अगर आपने यह किसी को बनाकर खिला दिया ना गेस्ट को, तो ये समझ लो आपसे recipe ज़रूर पूछेगा। इतनी टेस्टी, इतने बढ़िया हमारे ये परवल बनकर तैयार हुए हैं। हमारे इधर इनको परवल बोला जाता है, बहुत सी जगह इनको कुदरू भी बोला जाता है। आपके उधर क्या बोला जाता है हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो फ्रेंड्स, अगर हमारी recipe आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि लाइक में कोई पैसा नहीं लगता। आपके लाइक से मुझे मोटिवेशन मिलता है। और कोई भी डाउट हो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। हमारा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।